इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे PLATINUM INDUSTRIES के बारे में, जिसने कि क्वार्टर वन के नंबर्स को पब्लिश कर दिया। तो बीओडी के आउटकम की बात करें तो कंपनी ने सिर्फ और सिर्फ क्वार्टर वन को लेकर अनाउंसमेंट करी, उसके बाद एक रेजिग्नेशन देखने को मिल रहा है जो कि सीएफओ पोजीशन से। उसके बाद स्ट्रेचरी ऑडिटर का भी रेजिग्नेशन देखने को मिल रहा है। देन एक अपॉइंटमेंट हुई है। बस ये सारी चीज़ें आज के दिन देखने को मिल रही है। तो dividend बोनस या फिर स्प्लिट से रिलेटेड हमें कोई न्यूज़ देखने को नहीं मिल रही है। तो चलिए देखते हैं PLATINUM INDUSTRIES के इस बार के कंसोलिडेटेड नंबर्स कैसे रहे। डिटेल्स आपके सामने और सारे फिगर मिलियंस में इन करोड़ में बात करने वाले। क्वार्टर वन की अर्निंग से फोर की, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर वन का डेटा आपको थर्ड कॉलम में देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं टोटल इनकम, जो कि रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस और अदर इनकम को ऐड करके आती है। और ईयरली इनकम कंपनी की काफ़ी अच्छी ग्रो हुई है, 62 करोड़ से 107 करोड़ पे, क्वार्टरली 81 से 107 पे। तो काफ़ी अच्छी ग्रोथ इनकम में क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह। देन अगर एक्सपेंसेस की बात करें तो 47 करोड़ से 83 पे आ गई ईयरली और 66 से 83 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो जिस तरीके से इनकम बढ़ी, एक्सपेंसेस भी क्वार्टर प्लस ईयरली कंपनी के बढ़ गए। देन डिस्कस करते हैं total profit for the period, जो कि लास्ट ईयर कंपनी को क्वार्टर वन में 11 करोड़ का प्रॉफिट था, वो इस बार 17 करोड़ पे आ गया और क्वार्टर फोर में 10 करोड़ के प्रॉफिट थे, वो इस बार 17 पे आ गए। और किसी भी ब्रोकर ने अपना एस्टिमेट इस कंपनी पे नहीं दिया था, ना ही आपको कहीं देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल इस बार के जो PLATINUM INDUSTRIES के नंबर है काफ़ी अच्छे हैं, क्वार्टर और ईयरली दोनों ही जगह। सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में प्रॉफिट बढ़े तो ईपीएस भी 2.86 से 3.19 पे आ गया ईयरली और क्वार्टरली 2.36 से 3.19 पे। तो जिस तरीके से प्रॉफिट ग्रो की है, सेम ईपीएस में भी तेज़ी देखने को मिल रही। तो ओवरऑल दोस्तों काफ़ी अच्छे नंबर्स हैं, मार्केट का एक पॉजिटिव रिएक्शन होगा इस पर और शेयर प्राइस में भी अच्छी खासी तेज़ी आ सकती है। तो आपके पास कितने शेयर्स हैं PLATINUM INDUSTRIES के, कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।